Ram Ram friends, Officialdasiketchen में आप सबका स्वागत है। आज हम बनाने वाले हैं दही बड़े, ये बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी और टेस्टी होते हैं। तो फ्रेंड्स प्लीज़ वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। शुरू करते हैं दही बड़े बनाने की तैयारी। यहाँ पर मैंने 250 ग्राम उड़द की दाल ली है। मैंने इसको छः घंटे पहले भिगो कर रख दिया था। अब इसका पानी निकाल लिया, अच्छे से साफ़ करके ना मैं इसे ना पीसूँगी। इसको बहुत ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, हल्का दरदरा पीसना है। और यहाँ पर मैंने अभी पानी का यूज़ नहीं किया है बिल्कुल भी, इसको डायरेक्ट जार में डाल दिया है। और मैं इसमें थोड़े से मसाले ऐड करूँगी। यहाँ पे मैं एक छोटी वाली चम्मच है, ये नमक की डाल रही हूँ भरकर। और इसमें दो से तीन पिंच डालूँगी हींग। हींग से क्या होगा, इसमें बहुत ही ज़्यादा टेस्ट और खुशबू आएगी। और ये बड़े बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्जी होने वाले हैं। नहीं मैंने यहाँ पर कोई बेकिंग पाउडर और इनो का यूज़ किया है। चलिए इसको मैं पीस लेती हूँ। इसको पीसने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, ये ज़्यादा गाढ़ा हो रहा है, तो इसमें मैं दो से तीन चम्मच पानी ऐड करूँगी और इसको पीस लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, दाल मैंने पीस ली है। अब इसको हम निकालेंगे एक बर्तन में और आप इसकी थिकनेस देख सकते हो, इस तरह का होना चाहिए। और अब इसको मैं हाथ से दस से पाँच मिनट तक लगातार फेंटूंगी। फेंटना बहुत ज़रूरी है इसको, फेंटने से ये ज़्यादा फ्लफ़ी बनेंगे। और मैं यहाँ पे एक कटोरी में पानी लिया है, एक ड्रॉप में डालकर देखूँगी, अगर ये ऊपर आ जाता है तो ये परफेक्ट है हमारे बड़े बनाने के लिए। आप देख सकते हो मैंने यहाँ पे थोड़ा सा बैटर लिया है और उसको पानी में डाला है और ये तुरंत ही ऊपर आ गया है तैर कर, तो ये परफेक्ट है हमारे दही बड़े बनाने के लिए। आप इसको जितना फेंटोगे उतना ही ज़्यादा अच्छा और फ्लफी स्पॉन्जी बड़े बनकर तैयार होंगे। अभी मैं यहाँ पर यूज़ कर रही हूँ एक बारीक कटी हरी मिर्च और थोड़ी सी अदरक, एक चम्मच। इसको अच्छे से मिला लेंगे। अदरक और हरी मिर्च से बड़े का टेस्ट डबल होने वाला और इसको मैं पाँच से दस मिनट के लिए रख दूँगी रेस्ट के लिए। आप चाहो तो तुरंत भी बना सकते हो। बड़ों के साथ सर्व करने के लिए मैं यहाँ पे कुछ पपड़ी बना रही हूँ। और ये बूरा का डब्बा है, ये मेरे से खुला नहीं है तो मैंने यहाँ पे अपने बेटे को बुलाया है। और मैं इस बूरा को यूज़ करूँगी दही में, जो हम दही बनाते हैं ना भल्लों के साथ होती है। मैं यहाँ पर चीनी का यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं यहाँ पे बूरा का इसमें दो से तीन चम्मच बूरा डालिए दही। मैंने तकरीबन तीन से दो कप दही ली हुई है और ये बिल्कुल घर का दही है, बहुत ही अच्छा है। ज़्यादा खट्टा नहीं होना चाहिए आपका दही और ज़्यादा पतला भी नहीं होना चाहिए। यहाँ पर देखो मैंने इसको फेंट लिया चम्मच से अच्छे से। यहाँ पर हमारी पपड़ी भी बनकर रेडी हो चुकी हैं। बैटर तैयार है भल्ले बनाने के लिए और यहाँ पर मैं मीडियम साइज़ के बना रही हूँ। आप चाहो छोटे बड़े भी बना सकते हो। और यहाँ पर मैंने ऑयल है जो थोड़ा ही लिया है, मैं ज़्यादा यूज़ नहीं करती क्योंकि एक बार फ्राई होने के बाद उसको दोबारा रीयूज़ करने का मन नहीं होता मेरा, तो इसलिए यहाँ पर थोड़ा थोड़ा ही ऑयल यूज़ कर रही हूँ। और इसी तरह मैं सारे भल्ले को फ्राई कर लेती हूँ। जब तक भल्ले फ्राई हो रहे हैं हम यहाँ पर सोक करने के लिए उसके पानी या बना लेते हैं। और यहाँ पर मैंने हल्का गुनगुना पानी लिया, उसमें एक चम्मच नमक और दो से तीन पिंच डालेंगे हींग। अगर आप ठंडा पानी यूज़ करते हो तो आपको भल्लों को ज़्यादा टाइम के लिए सोक करके रखना पड़ेगा। और यहाँ पर मैंने थोड़ा गुनगुना लिया तो इसको ज़्यादा टाइम में सोक करना नहीं पड़ेगा, हम गर्मा गर्म बना के इसमें तुरंत डाल देंगे। और हाँ, आप ना जब अगर भल्ले फ्राई कर रहे हो तो आप उसमें तुरंत कोई भी करछी ना लगाएँ। जब उनके ऊपर हल्की हल्की ब्राउन ब्राउन सी परत आने लगे तब उनको आप पलटें।
और यहाँ पर मैंने कुछ बना लिए हैं, मैं आपको दिखाऊँ एक तोड़कर। अंदर से बहुत ही ज़्यादा स्पॉन्ची, देखो बिल्कुल जालीदार बना है। अगर आप इस तरीके से बनाओगे तो आपका भल्ला बहुत ही स्पॉन्ची, जालीदार और टेस्टी बनने वाला है। अब मैं भल्लों को पानी में सोख करके रख दूँगी दो से तीन मिनट के लिए। भल्ले बनकर रेडी है, अब इनको सर्व कर लेते हैं। मैंने एक भल्ला लिया, उसको हल्के हाथ से दबाते हुए थोड़ा सा पानी निचोड़ लिया उसका। और देख आप देख सकते हो बिल्कुल फूला फूला है पानी निचोड़ने के बाद भी। अब हम इस पर डालेंगे फेंटी हुई दही अच्छे से, और दही को अच्छे से डालें। दही और चटनियों का ही इसमें मेन फ्लेवर होता है, बिल्कुल भी कंजूसी ना करें। अब हमने इसके ऊपर डाल दी है ग्रीन चटनी, ये तीखी वाली है, ये धनिया पुदीना और हरी मिर्च से बनी हुई है, कुछ मसाले, ऊपर से एक खट्टी वाली इमली की चटनी। चटनी डालने के बाद हम इस पर डालेंगे थोड़ा सा ऊपर से हर सूखा मसाला। यहाँ पर मैंने लिया है चाट मसाला, लाल मिर्च और भुना हुआ जीरा पाउडर। इससे देखने में भी अच्छा लगेगा और फ्लेवर भी आएगा। अब यहाँ पर मैं अपने स्टाइल में बना रही हूँ जैसे हम खाते हैं। आपने देखा होगा स्ट्रीट स्टाइल कैसे मिलता है, वहाँ पर एक हल्की सी पापड़ी भी होती है क्रंची क्रंची, तो यहाँ पर Soft Bhalla है और क्रंची क्रंची पापड़ी। मैंने इसमें दो पापड़ी डाल दी और दही में बिल्कुल भी कंजूसी ना करें, ढेर सारी दही डाली है मैंने इसमें। ऊपर से हम खट्टी मीठी दोनों चटनियाँ डालेंगे। और ये हमारा तरीका है अपना खाने का, हम इसी तरीके से खाते हैं। इसमें थोड़ा क्रंचीपन भी होता है पापड़ी का, और थोड़ा खट्टा मीठा और तीखा टेस्ट होता है और Soft Bhalla होता है। तो फ्रेंड्स प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना आज की रेसिपी आपको कैसी लगी। इसके ऊपर भी हम ये सूखा हुआ मसाला थोड़ा सा डाल देंगे ऊपर से। इसे क्या है, इसे भी बहुत ज़्यादा अच्छा टेस्ट आने वाला है इसमें। और यहाँ पर ना थोड़ा अदरक के लच्छे और अनार के दाने भी होते हैं। अदरक के लच्छे हम खाना पसंद नहीं करते और अनार के दाने हैं ही नहीं, तो इसलिए आपके पास हो तो आप डाल सकते हो। आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत ही ईजिली कट हो गया है। ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और स्पॉन्ची बनकर रेडी हुआ और अंदर से जालीदार है। और ये वीडियो मैं फ़ोन से बना रही हूँ, पता नहीं है आपको अच्छे से क्लियर नज़र आ रहा है नहीं आ रहा है। आप देख सकते हो ना कितनी ईजिली कट हो गया, बहुत ही ज़्यादा मुंह में घुलने वाला स्पॉन्जी dahi bhalla बनकर रेडी है। I hope आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। आप भी बनाकर खाओ, यह होली स्पेशल किसी भी ओकेशन पर बनाकर खा सकते हो आप। Thanks for watching my video, bye bye.